आज की वीडियो में बताएंगे कि गूगल एडसेंस में टैक्स इन्फॉर्मेशन कैसे भरोगे, क्योंकि ये भरना ज़रूरी रहता है अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाता है। और यहाँ पे आपको सबसे पहले गूगल एडसेंस लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में यहाँ पे आपको आ जाना है पेमेंट के ऊपर क्लिक कर देना है, फिर पेमेंट इन्फो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे मैनेज सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप मैनेज सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट इन्फो के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे पेंसिल के आइकन के ऊपर। फिर यहाँ पे आ जाएगा मैनेज मैनेज टैक्स इन्फो, आपको मैनेज टैक्स इन्फो के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे दिख जाएगा ऐड टैक्स इन्फॉर्मेशन, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करोगे कुछ इस तरह का एक फॉर्म आपके सामने दिख जाएगा। यहाँ पे स्टार्ट फॉर्म के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से जो भी आपका जीमेल अकाउंट का जो भी पासवर्ड होगा वो यहाँ पे डाल करके नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपके सामने दूसरा पेज ओपन होके आ जाएगा कुछ इस तरह का। यहाँ पे आपको इंडिविजुअल आपको सिलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ यहाँ पे नो के ऊपर आपको क्लिक करना है, क्योंकि आप यूएस के नागरिक नहीं हो। तो नो के ऊपर क्लिक करके टेस्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन है, सिलेक्ट करके स्टार्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको नेक्स्ट स्टेप कंप्लीट करना है। तो देखते हैं आगे कौन सा नेक्स्ट स्टेप आता है। तो यहाँ पे देख सकते हो आपका नाम यहाँ पे लिख के आ जाएगा जो आपके गूगल एडसेंस में होगा, किसी भी नाम से बनाए होंगे। उसके बाद में यहाँ पे कंट्री सिलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो अगर आप इंडिया से हो तो सबसे पहले आपको इंडिया भरना है, अगर आप पाकिस्तान से हो तो आपको पाकिस्तान यहाँ पे डाल देना होगा। तो हम इंडिया से हैं। उसके बाद में फॉरेन टी आई एन यानी कि जो भी आपके पैन कार्ड का जो नंबर होता है वो आपको सबसे पहले यहाँ पे नंबर फिलअप करना होता है। तो नंबर आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से जो भी आपका एड्रेस होगा वो आपको सही से यहाँ पे फिलअप कर देना है। तो यहाँ पे चलिए हम एड्रेस को यहाँ पे डाल देते हैं, मोबाइल नंबर, एड्रेस सब कुछ यहाँ पे डाल देते हैं। और यहाँ पे मेलिंग एड्रेस के ऊपर क्लिक कर देते हैं और यहाँ से हम टिक लगा देते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे देख देख सकते हो सही से आपका जो भी मोबाइल नंबर है और एड्रेस है वो आपको यहाँ पे सही से भर देना है। फिर आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे हमारे सामने एक दूसरा पेज ओपन आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट हमारा जो पेज है वो कौन सा आता है, कौन सा स्टेप। अब यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको एस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे टिक आपको लगा देना है। कंट्री पूछा जाएगा तो आपको यहाँ पे इंडिया कंट्री ही सिलेक्ट करके रखनी है अगर आप इंडिया से हो तो। तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं इंडिया कहाँ पे है। तो हम यहाँ पे इंडिया सिलेक्ट कर लेते हैं, इंडिया हो गई। उसके बाद में यहाँ पे ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको फर्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पे टिक लगा देना है, ऐसे ही यहाँ पे स्टिक लगा देना है। फिर यहाँ पे आर्टिकल एंड प्रोग्राम प्रोग्राफ कुछ इस तरह से आएगा। ये फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर दीजिएगा, इस पर क्लिक करके जीरो परसेंटेज। फिर सेकंड वाले पे आपको क्लिक करना है यहाँ पे।
सेकंड वाला जो आपका आएगा यहाँ पे इस तरह से टिक लगा दीजिएगा, थर्ड वाले पे टिक लगा दीजिएगा और उसके बाद में इसमें भी आपको फिलअप कर देना है जिस तरह से हम फिलअप कर रहे हैं फिफ्टी परसेंट। और उसके बाद में यहाँ पे इन सब पे आपको टिक लगा देना है। उसके बाद में जिस तरह से यहाँ पे देख सकते हो मैंने जो जो यहाँ पे फिलअप किया है इस तरह से फिलअप कर दीजिएगा। टिक लगा करके आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर चुके हैं, तो ये हमारा जो भी स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे कुछ इस तरह से आएगा, तो यहाँ पे आपको नो के ऊपर क्लिक करना है, आई सर्टिफाई के ऊपर क्लिक करके आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद में यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन होगी, उनको चाहो तो आप पढ़ सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे आपको टिक लगा देना है और गेट डॉक्यूमेंट्स बाय मेल के ऊपर आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको नेक्स्ट के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद में I confirm के ऊपर क्लिक कर देना और उसके बाद में नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको टिक लगा देना है और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही यहाँ पे रखना है। यहाँ पे आपको फिलअप करने की ज़रूरत कुछ भी नहीं है। और उसके बाद में यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आपको एस के ऊपर क्लिक करना है और जो हमने यहाँ पे ऊपर की तरफ जो टिक लगाया था यहाँ पे ध्यान सकते हैं सबसे ऊपर, थोड़ा सा हम ऊपर की तरफ जाते हैं, इसको आप अनटिक कर दीजिएगा और उसके बाद में यहाँ पे सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे हमारा एक नेक्स्ट ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अब देखते हैं हमारा जो US TEX Information है वो यहाँ पे सही से भरा है या फिर नहीं भरा है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा US TEX Information approve हो चुका है लाइव आपके सामने। तो इस तरह से आप US TEX Information भर सकते हो। इसके बाद में आपको आइडेंटिटी वेरीफाई करना होता है, फिर पिन आता है, पिन डाल करके वेरीफाई करना होता है, फिर अपना बैंक अकाउंट डाल करके पैसा आप अपने अकाउंट में ले सकते हो।